स्ट्पीन कर दोलेइ, ट्रॉटे तो शिर्चेत पहलेगों साथ मुश्कार्श स्वागताम, जनाईस्वा पुनिसयासे बिन्टुरफियोर्ग नामारे मुहुटत कुने-पुने अपुना लुको एक पुनपोटिया हम प्रसार लो लोगाजां बीजेपीर बिजाउटसवा बीजेपीये तीनी खनार को भीक जाइ प्रसट कर बोलो हन्ध कियम होगत दीनी खनार बीजेपीर बीजाउटसवाद अंख़ागर हम पुरषे प्रथन मोंत्री नरेंडर मोदी या पूर्ण पोटिया द्रिस्टामी देखाई सु बीजेपीर डिलीर मिख्यो कार जाला तेया प्रणान मुट्री नरेंडर मोदी पूर्ण परसार कर उनका स्वाद़ किया रहा है पूर्ण पूर्ण परसार या बीजेपीर बीजा उत्साप अंखा गहन कोई से प्रणान मुट्री नरेंडर मोदी ये बीजेपी या दिलीर मुख्यो कार जलार स्वाभाभी कोटे बीजेपी जी धराने मुट्र परेखाई बीजेपीर बीजेपीर हादबस्टा कोरेले अग परवा है कारणी आ भाई गावनिया देखा गोई से अब जार श्लोगान जेह तुख कुड़र कोई फाले राजस्थान कांग्रेस और सुरकार असेल ये कांग्रेस और सुरका उपकर राये बीजेपी ये नीचोर धजा उन्वाबले हक्या मुखल हमां ट्राप कोई चत्ति प्रधान मंत्री उपसीर होए से डिलीर मुख्यों कार चलों बीजेपे बीजेपे बीजेवत्स अनन्दा ओया जिल्दाबाद भनी दिया रखा गोई से बीजेपे बीजेवत्स अनन्दा ओया बीजेपे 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 होन्यों कार चलों बीजेपे बीजेपे बीजेपे, प्रदान मंत्री नरेंजर मोडी प्रदान मंत्री काखोटे या जेपी नादाम लोगोटे अमिच्छा राजनाथ सिंग सार्युगरा के देखागोई से स्वागत करेंगे अधनिया रक्षा मंत्री जी मांसागत करेंगे प्प्ष अधनिया राष्ट्री अध्यजी से नम्र निवेदन करता हूं कि वो अपना स्वागत पर राश्रिया परेंगे अधनिया गटागे सबी बोलेंगे भारत मता की भारत मता की भारत मता की आज के इस आभार कारिक्रम में मंच पर उपस्षित आर्थिया जनता पार्टी के और देश के यशा स्वी प्रदान मंत्री अधनिया श्री नरेंज मोदी जी आज इस कारिक्रम में उपस्षित भारत के रक्षा मंत्री श्री राजनाच सिंग जी ग्री मंत्री जी अमित भाईशा जी बीजेपी मुख्यों का जलाट है बीजे उदसव देखा गए से परबटी हमोई सवाद आमी पुनोर अपना लुका पून पोटिया हमप्रसार ले लोएजां पर हन्मंत्री ता उपस्षित असे आरे जी पास राज़ो निर्बासनोर भीतर अजी तिनी हन राज़ो अट बी बीजेपीर जय जयकार तिनी राज़ो अट बीजेपीर बीज़ो अट बीज़ो निर्बासनोर पूर्बे बीजेपीर राज़ो स्थान मज्ध प्रदी सत्तिस कर्चोई वाहुशिल सुपीसर लुको हभा निर्वासन और पूर्वे पास राज्चर निर्वासना सिल सेमी फाइनल सारी राज्जर भोधकनों नाई बिजेपिक दिले सेमी फाइनल और बोयतोरों नी पार करार हुखबर मुठो प्रदिक दोखल करा लगते बिजेपिये कंग्रेसर प्रा आजुरिया निले राजुस्थान सत्तिस्गर बिपुरीते तेलेंगाराद बियारेसर डिर्वोधिन और खाखनर अंतो पेलाई गादी दोखल करीले कंग्रेसे तिनी राज़र विजेपिर जोये उनर प्रमान कोरीले उत्तर भारत तथा हिंदी बलयाद विजेपिराधी पोईटो प्रधान मुंत्री नरेंडर बोदिये हन्मुखर प्रा नेत्रिट तोदी आस्था जोय कोरीले तिनी राज़र भोताल सालों से देश था हाल बेहाल फिर जिल्दी की धीली पड़ी मुझ्य प्रदेख जोयर अरध प्रधान मंत्री मोदी मुझ्य मंत्री सिप्राशंग सुहनार उननैनर मंत्रबली उल्लिक कोरीले केंध्य मंत्री जोटिराधी तोसिन ये त्री मुर्ती जो हमारे पास केंदर में हैं, प्रधान मंत्री जी का, गरह मंत्री जी का और नड़ा साफ का, केंदर का त्री मुर्ती मध्य पदेश में एक-एक भाजपा का कारे करता, शिवराज सिंग जी के नितित में, बीडी शर्मा जी के नितित में, उसी का फल है कि आज पूर्ण परिणाम हमारे पक्ष में आया है। इन्होंने जो जनता के प्रती वादा खिलाफी की है, ठगी की है, जाल साजी की है। उसका परणाम है कि जनता ने आज इनकी विदाई ते कर दी। इन्होंने एंटी एंटी इनकंबेंशी नहीं थी। झांग्रेस के लोग कहते थे एंटी इनकंबेंशी। अज जनता के प्रो इंकंबेंशी थी। और भरपूर प्रार आज मदवलेस की जनता ने लुटाया है। मैं मद प्लेश की जन्टा को दौनों हाज जोर के प्रणाम करता हूं और हम सब यह विस्वाल दिलाते हैं यह एक एक बचन जो जन्टा रेंगे वो हम पूरा करेंगे इफले कॉंग्रेसर उल्लाग देखागोल तेलेंग गला बिपरिडे अखंपलोगे कॉंग्रेसर मुख्यों कर देखागोल निमाम पूरिवेख हन्दिया विजय उत्षब पातिमोले अजुः राजीब भवने नापाले ही हुचुँँँँः देव बारे प्वाव ओटियाखिक महाभुराप मंदिर नर्खनकरी कॉंग्रेसर जयर हपपन देखिसिन भूपेन पराय। इबिने विजेपी जयत आहलादी तो विजेपी हभापती अबेस को लिदा। निसितो भावे आमी जीतो कथा कोई शिलू जैखेख आही भावटे जंता पाठी माईबा आनिसितो भावाई या सेमी फैनल भूली पराय। अचातिश्गारद अबकां घोतिल कॉंग्रेसर राजत्तर बीजेपी निरंकु खांख्या गुरिश्टताइश्टाइब अचातिश्गारद बेली मार्च वाले कॉंग्रेस टालर। अचातिश्गारद जेनेट हरने एकजित पोल रिपोर्ट अनुखरी। चातिश्गारद असील जे कॉंग्रेसर बीजेपी मुता मुती एक एक अता नेक्तुनिक फाइठ हो पारे। इंट बीजेपीर तुदोना मुलगभापी कंग्रेस होगे कॉमसित दिया हुचले एकजिट पलोर किन्टु एकजिट पलोर रिपोर्ट होड़ाए एक खोटांख खुधधन भुद्धन भुली कोतू नहीं आखी खोटांख उठ्ट होए और ही आए देखी बले प्रोती फोली टो होल आजी फोला फोलोर दीना अठाथ आजी बले पोगल जे बीजेपीर केने को धरने बीजेपीर ता उठ्थान हुचे चाक्तीस करने कारन ड्रीजार उठ्थर जोडिया मीशाम अठ्थू पुंधर ता सीट असीला आजी इन्तु जोडिया मीशाओ तेटिया हले बीजेपीर हांगातिक धरन उठ्थान हुचे इट्या कठाव भूट की अभाब रोगल फुरूगा रोगल जार बावे अजी बीजेपी ए कि इस पष्ट भाउमत के साथ सरकार बनाएंगी यह मैंने कहा था और वो आज दिख रहा है और जो सारे गीट पोल से वो सब फेल हो गया है कांग्रेस के दावे खोखले हो गया है यह इस पष्ट दिख रहा है जनता कासिरवाद भारती जनता पार्टी को मिला है जो आतंग के साये में जनता जी रही थी जो भय के साये में जनता जी रही थी और आज जो भी वादे हम केंडियों ग्रहों मौंट्री गरा के अर्था ता मीशा है चाटीज गर्ण जिटे प्रसार सलाव बलेगो इसले कि हमों साथ कोई सिल जे टिया चाटीज गर्ण बीजेपी सरकारा सिल टेटिया ता नकसाल बात हमपूर्ण रोपे हेख होई पोर सिल और लोगों ते त्यों आन कि अधिए ट्यूल के बिसारी सिल जाता पुरीबर्टन आहोग और है पुरीबर्टन और धो अनिवला होई कम होल बीजेपी है और बीजेपी प्राक्टन मुए को मूंटे रमान सिंगे तिमान जय लाफ कोर से हुटे जिखने आमार हतार ख़बरा से आरो रमान सिंगे अट कि अनते देखिवले पाग उसले भुपेज वाघेलोर खवीटे वीजेवागल जी एता कम्मुनीटी परा है टोले के बिलोंग कोरे और था टोले के कुमी जाती पराहिते लू काहिसे को तिके तैने खेट्रा डूईगरा के माजो तो एता भाल प्रोतिदों टीटा हुशे लेकिन तो पुपेज वाघेल आगपर ही को से अमी ए बात्री पराहिते लेके होई तो जाइलाफ पर बनी जार खोमुनीटी पराहिते लिए नहों का महादेव सकें एता अईन्य कारण हब पारे एटिया को था हुशे चाटीज कर आट जीए तो जीनी हमुश्ता से ले एकि क्रि खुक हखा के क्रीन माफरwyn प्रजन मों क्लोई टेले किसु प्रतिशूटिक प्रदान कोर से एज्या कोठा हुसे जे राइजे डूयू विजेपीर बा कॉंग्रेस और मैनिफेस्टो ख्लोई राइजे कारू परण विस्था कोर लेकार राइजे देखिले जे जो पास्टा बसरोर केनुका धरोने असलों अबना हमसा दूर्वल ने नहोल के गुटेखिने असलों राइजर राइजे अट भिसार बिबसना कोरी एने ट्रने पोल दिल्या राइज लाहिले और मी पुनार को सुट्वेजर उठार उठार जोडी अपनी साइट अले अजीड है अजीड विज्वेजर टेस्ट की दो ह तक ही हरो फिसको नरब विजपीच अटीज कर अगुना कुना कुरा अग्वले होगा मुसे अरेजिव लेकर तो चैट इसकर मेजिक नमबर हुसे सबसे अरेजिव एगुट्व पर रिवेज पर बेरास कोर से चैटीज गरोज इखमो विजपी कार जलो से बबीजपी करमो अगुट्व पर तो कोला से टेल के इती में था अगुटिया को इती पावली राइजन कोर से फटकाप फुटाइसे मिठाइब दोरन कोर से और लोगते बहर हर मोदीर तेल के स्लोग अधिसे राजस्थान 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 कोरी सरकार गथन कोरी बोलोई त्या हाज जुए से बीजेपी डॉल एक प्रकार कॉंग्रेसों धूली साथ कोरी ले। जुए से बीजेपी डॉल एक प्रकार कॉंग्रेसों धूली साथ कोरी ले। जुए से बीजेपी डॉल एक प्रकार कॉंग्रेसों धूली साथ कोरी ले। कारते हुए और भारती जनता पार्टी के सुराज को अपनाने का काम किया है। जुए से बीजेपी डॉल एक प्रकार कॉंग्रेसों धूली साथ कोरी ले। जुए से बीजेपी डॉल एक प्रकार कॉंग्रेसों धूली साथ कोरी ले। जुए से बीजेपी अर्यार फॉल लाफ कोरी ले एक बार निर्वासनाद। जुए से बीजेपी डॉल एक प्रकार कॉंग्रेसों धुए से बीजेपी अर्यार फॉल लाफ कोरी ले राजवस्थानाद। अर्यार राजवस्थानाद कुन होब मुखामाट्री बसंद्रा ने शेखावत ने दिया कुमारी कुन होब मुखामाट्री प्राठी टाकलो सुलिसे ब्यापक जॉल पना कॉल पना कि जीत हुई है आज वंचीतों को वरियता के विचार की जीत हुई है आज भारत के विकास के लिए राज्यों का विकास इस सोच की जीत हुई है आज इमानदारी पारदर्शिता और सुशासन की जीत हुई है मैं इसमान से सभी मतजाताओं को आजर पुर्वक्त नमन करता हुँ मत्वदेश, राजस्थान और 36 गड़ के लोगों ने हाजपा पर भरपूर्श ने दिखाया है तेलंगना में भी बीजेट्वी के फती समर्फन लगातार बढ़ रहा है यह हम सभी का सवभा क्या है जब अपने परिवार जनों से इतना प्यार मिलता है विश्वास मिलता है तो मैं व्यक्तिगत रुप से वनुभाव करता हूं कि मेरी जिम्मेदारी और अधीश बढ़ जाती है आज भी मेरे मन में यही भाव है मैं अपने माताओं बेनों बेटियों के सामने मैं अपने युवास साथियों के सामने मैं अपने किसान भाई बेनों के सामने मैं अपने गरीब परिवारों के सामने उन्होंने जो मिरने जो बड़ चड़कर के समर्थन दिया है इसके लिए मैं उनके सामने नतमस्तक हूँ इस चुनाओं में देश को जातियों में बाटने की बहुत कोशिशे हुई लेकिन मैं लगातार कह रहा था कि मेरे लिए देश में चार जातियां ही सबसे बड़ी जातियां है और जब मैं इन चार जातियों की बात करता हूँ हमारी नारी शक्ति हमारी युवा शक्ति हमारे किसान और हमारे गड़ी परिवार इन चार जातियों को ससक्त करने से ही बेश ससक्त होने वाला है आज बड़ी संख्या में हमारे ओबी सी साथी इसी वर्ग से आते हैं आज बड़ी संख्या में हमारे आदिवासी साथी इसी वर्ग में आते हैं और इन चुनाओं में इन चारों जातियों ने भाजपा की योजनाओं और भाजपा के रोड में को लेकर बहुत उत्सा दिखाया है आज हर गरीब कह रहा है वो खुद जीता है आज हर वंतित के मन में भावना है कि चुनाओं वो खुद जीता है आज हर किसान यही कहता है यह चुनाओं हर किसान जीता है आज हर आदिवासी भाई बैन यह सोच कर खुछ है कि उसने जीसे वोड़ दिया वो विजय उसकी अपनी है आज हर फर्स टाइम वोटर बड़े गर्व के साथ कह रहा है कि मेरा पहला वोट मेरे विजय कारण बना है इसी जीत में हर महिला अपनी जीत देख रही है इसी जीत में बैतर भविस्त का सपना देखने वाला हर युवा अपनी जीत देख रहा है हर वो नागरिक इसे अपनी सफलता समझ रहा है जो 2047 में भारत को एक विख्सित राष्ट देखना चाहता है साथियों मैं आज विशेश रुप से देश की नारी शक्ति का अभिनन्दन करूंगा रेलियों में मैं अक्सर कहता था कि इन चुनावों में नारी शक्ति ये ठान कर निकली है कि भाजपा का परचम लहराएगी और जब बेश की नारी शक्ति किसी का सुरक्षा कबच बन जाए तो कैसी भी ताकत उसे नुकसान नहीं पहुँचा सकते आज नारी शक्ति बंदन अधिनियम ने देश की माताओं बेहनों बेटियों के मन में नया विश्वास जगाया है आज देश की हर महिला में ये भरोसा जगा है कि भाजपा सरकार में उनकी सक्रिय भागिदारी को नहीं बुलंदी मिलने वाली है आज हर बेहन बेटी को साप साप लगता है कि बीजेपी ही नारी गरिमा नारी सम्मान नारी सुरक्षा की सबसे बड़ी गारंटी है उन्होंने देखा है कि बीते दस वर्षों में भाजपाने उन तक टॉयलेट बिजली गैस नल से जल बैंक में खाते ऐसी बुनियादी सुविदाएं पहुचाने के लिए कितनी इमानदारी से काम किया है आज वो देख रही है कि कैसे बीजेपी बीजेपी घर परिवार में समाज में उनकी आर्थिक भागीदारी बढाने के लिए उन्हें रोजगार स्वरोजगार के नए अवसर देने के लिए निरंतर काम कर रही है नारी शक्ति का विकास बीजेपी के विकास मॉडेल का एक महत्वपून स्तंब भी है और इसलिए इन चुनावों में महलाओं ने बेहनों बेटियों ने एक प्रकार से भाजप का के विजेए की पूरी जिम्मेवारी अपने हाथ में उठा ली थी और भरपूर आशिरवाद दिया है मैं आज पूरी विनम्नता से देश की हर बेहन बेटी को यही कहूंगा कि आप से जो वाइदा बीजेपी ने किये है वो शत्र प्रतिशत पूरे किये जाएंगे और ये ये मोदी की गारंटी है और मोदी की गारंटी यानि गारंटी पूरा होने की गारंटी साथियों चुझाव नतीजों ने एक और बात स्पस्ट की है देश का युवा सिर्फ और सिर्फ विकास चाहता है जहां भी सरकारों ने युवाओं के खिलाब काम किया है वो सरकारे सत्ता से बहार हुई है चाहे राजस्तान हो चत्तिजगड हो या तेलंग ना हो ये सारी सरकारे पेपर लीक और भरती गोटालों के आरोपों में गिरी हुई थी परणाम ये हुआ कि इन तीनों ही राज्यों में सत्ता में बैटे दल अब सरकार से बहार है आज देश के युवा में ये भरोसा लगातार बढ़ रहा है कि बीजेपी ही उसकी आकांशाय समझती है उसके लिए काम करती है देश का युवा ये जानता है कि बीजेपी की सरकार युवा हितेसी होती है युवाओं के लिए नए आउसर बनाने वाली होती है साथियों आदेश का आदिवासी समाज में अब खुल कर अपनी बात रख रहा है ये वो आदिवासी समाज है जो कॉंग्रेस की नीतियों की बज़ह से साथ दसक तक पीछे रहा जिसे आउसर नहीं दिये गए इनकी जनसेंगे आज दस करोड के आसपास है हमने गुजरात के चुनाव परणाम बे भी ये देखा है जिस कॉंग्रेस ने आदिवासी समाज को कभी पूछा तक नहीं उस आदिवासी समाज ने कॉंग्रेस का सफाया कर दिया यही भावना आज हमने MP 36 गड़ और राजस्थान में भी देखी है इन राज्यों की आदिवासी अंचल की सीटों पर कॉंग्रेस का सुप्रा साफ हो गया है आदिवासी समाज आज विकास के लिए आकांची है और उन्हें बरोसा है इस आकांच्छा को सिर्फ और सिरफ भाजपा सरकार ही पूरा कर सकती है मेरे परिवार जनो मैं आज हर राज्य के भाजपा कायर करताओं की भी सराना करूंगा भूरी भूरी प्रसंसा करूंगा भाजपा और कबल के प्रती आपकी निष्ठा आपका समर्पन अतुनिय है डबल इंजिन सरकार का मैसेज आपने पूरी मांदारी से जन जन तक पहुँचाया इसी का प्रणाम आज हमें मिल रहा है हमारे राष्टिय देख्ष्य नद्दाजी जिस प्रकार अपनी नीती रणनीती को अमल में लाए यह विजय उसका भी पननाम है और चुनाव के धर्म्यान उनके परिवार में एक दुखत घटना घटी लेकिन उसके बावजुद भी नद्दाजी भारती जनता पार्टि के कारकरता के रूप में दिन रात ढटे रहे साथियों राज नीती के इतने वर्षों में मैं हमेशा बविश्यमानियों से दूर रहा मैं कभी बादे बादे और बड़ी बड़ी गोश्राइं नहीं करता हूँ इतने साल हो गए कभी नहीं करता हूँ लेकिन इस बार चुनाव में मैंने अपना ये नियम भी तोड़ा था मैंने राजस्तान में मावजी महराज को प्रणाम करते हुए उनी की धर्ती पर ये भविश्यमानी की थी कि राजस्तान में कॉंग्रेस सरकार लोट करके नहीं आएगी मैं भविश्य बेता नहीं हूँ लेकिन मेरा राजस्तान के लोगों पर भरोसा था वहां की जनता पर भरोसा था और आज हम नतीजे देख रहे हैं मत्य प्रदेश ने भी हमें फिर दिखाया है कि भाजपा के सेवा भाव का कोई विकल्प नहीं है कि दो दसक से वहां भाजपा की सरकार है और इतने वर्षों के बाद भी भाजपा पर भरोसा लगातार मजबूती हो रहा है 36 गड़ के परिवार जनों को तो मैं जब मैं बाद चुनाओ सभाओं में गया तो मैं खुदी पहली सभा में 36 गड़ के चुनाओं की पहली सभा में मैंने खुद कहा था मैं आप से कुछ मांगने नहीं आया हूँ मैं तो आपको तीन डिसंबर के बाद सरकार बनेगी तो सपत समारों में निमंत्रन देने के लिए आया 36 गड़ के परणाम से साफ है कि हर परिजन ने उस बात को स्विकार किया है मैं तेलंगला की जनता और तेलंगला की भाजपा कायर करताओं का बिशेश आभार व्यक्त करताओं हर चुनाओं में तेलंगला में भाजपा का ग्राप लगातार बढ़ रहा है मैं तेलंगला के लोगों को एविश्वाद दिलाता हूं कि बीजेपी आपकी सेवा में कोई कोर कसर बाकी नहीं छोड़ेगी भारतिय जनतापार्टी तेलंगला अभीवृत्ती कोसम एल्ला पूडुपनी चेंस्तुने उटुंदी तेलंगला तो माको चाला मंची अनुबन्दम उंडी मेरे परिवार जनो इस चुनाव परणाम की गुण्य सिर्प एमपी राजस्तान और सत्रिस गर्टाक सीमीत नहीं रहेगी इन परणामों की गुण्य दूर तक जाएगी पूरी दुनिया में इन चुनाव परणामों की गुण्य सुनाई देगी ये चुनाव परणाम भारत के विकास पर भरोसा दुनिया के भरोसे को और मजबूती देगा ये चुनाव परणाम दुनिया भर के निवशकों को भी नया विस्वास देगा भरोसा ये कि आज़ादी के अमरित्काल में विक्सीत भारत का जो संकल्प हमने लिया है उसे जनता जनारदन का लगातार आशिदवाद मिल रहा है आज दुनिया देख रही है कि भारत का लोक तंत्रा और भारत का वोटर दोनों कितने परिपक्व हैं कितने मैच्चौर है आज दुनिया देख रही है कि भारत की जनता पूर्ण बहुमत के लिए स्थीर सरकार के लिए सोच समझ करके वोट कर रही है साथियों भाजपाने सेवा और सुसासन की राजनीति का नया मोडल देश के सामने प्रस्तूत किया है हमारी नीती और नेड़ों के मूल में शिर्फ पर सरफ देश है देश वासी है भारत माता की जैए यही हमारा मन्त है इसलिए भाजपा सरकारे सिर्फ नीतिया नहीं बनाती बलकि हर हकदार हर लाभारती तक वो पहुंचे ये भी सुनिस्चित करती है भाजपा, परफॉर्मेंस और डिलीवरी की राजनिती देश के सामने हकीकत बन करके लेकर के आई है भारत का मत्दाता जानता है कि स्वार्थ क्या है जनहीत और राष्टहीत क्या है दूद का और पानी का भेज़ देश जानता है जैसे तैसे जीतने के लिए हवाई हवाई बाते करना और लोब लालच की गोठनाए करना ये मत्दाता पसंद नहीं करता मत्दाता को उसका जीवन बहतर करने के लिए एक स्पस्ट रोड मैप चाहिए एक विश्वस्णी ते चाहिए एक बरोसा चाहिए भारत का वोटर ये जानता है कि जब भारत आगे बढ़ता है तो राज्य आगे बढ़ता है हर परिवार का जीवन बहतर होता है इसलिए वो बीजेपी को चुन रहा है लगातार चुन रहा है और कुछ लोग तो कह रहे हैं कि आज की इस हैट्रिक ने 24 की हैट्रिक की गारंटी दे दी है साथियो आज के जनादेश ने ये भी साबित किया है कि ब्रस्ताचार तुस्टी करान और परिवार बात को लेकर देश के भीतर देश के हरनागरिक के दिल में जीरो टॉलरंस बन रही है आज देश को लगता है कि इन तीन बुराईयों को खत्म करने में अगर कोई प्रभावी है तो वो भाजपा ही है भाजपा की केंद्र सरकार ने देश में ब्रस्ताचार के विर्द जो अभ्यान छेट रखा है उसको भारी जन समर्थन मिल रहा है ये उन दलों उन नेताओं को बोटर की साप साप चेतावनी है जो ब्रस्ताचारियों के साथ खड़े होने में जराभी शर्मन वह नहीं करते उन लोगों को देश की जनता ने आज साप साप संदेश दे दिया है और ऐसे लोग जो बाती भाती के तरकों से ब्रस्ताचारियों को कवस देते हैं कवरब परने की कोशिश करते हैं ऐसे लोग जो ब्रस्ताचार पर कड़ा प्रहार करने वाली चांच एजन्सियों को बदनाम करने में दिन राज जुटे हुए हैं बेसमजने ये चुनाव नतीजे ब्रस्ताचार के खिलाब लड़ाई का भी जन्समर्थन है ये चुनाव नतीजे कॉंगरेट और उसके गमन या गड़ बंदन के लिए भी बहुत बड़ा सबक है सबक ये है कि सिर्फ कुछ परिवारवादियों के मंच पर एक साथ आजाने से फोटो कितनी अच्छी निकल जाए देश का भरोसा नहीं जीता जाता देश की जन्ता का दिल जीतने के लिए राष्ट सेवा का जज़बा होना चाहिए और गमन या गड़ बंदन में रती भर भी वो नजर नहीं आता है गाली गलोच निराशा नगेटिविटी एक गमंडिया गड़ बंदन को मेडिया की हेडलाइन जरूर दे सकती है लेकिन जन्ता के दिल में स्थान नहीं दिला सकती है साथियों आज के ये नतीजे उन ताकतों को भी चेतावनी है जो प्रगती और जनकल्यान की राजनीती के खिलाप खड़े रहते हैं कि जब भी विकास होता है कि कॉंग्रेस और उसके साथ ही विरोज करते हैं कि जब हम मंदे भारत ट्रेल लांच करते हैं तो कॉंग्रेस और उसके साथ ही उसकी मजाक उड़ाते हैं जब हम आईश्मान भारत लॉंच करते हैं तो कॉंग्रेस और उसके साथ ही इसमें रोड़ा अटकाते हैं जब हम गरीबों के लिए घर बनाते हैं तब कॉंग्रेस और उसके साथ ही रुकावटे डालते हैं जब हम गरीबों तक नल से जल्ब पहुंचाते हैं तो कॉंग्रेस और उसके साथ इसमें प्रस्टाचार का रात्ता बनाने में लग जाते हैं जब हम ग्यामीन विकास के लिए फंड बेचते हैं तो कॉंग्रेस और उसके साथ इसे गरीबों को तक पॉहितन में रुकावट डालने की कोशिश करते हैं कि ऐसी सभी पार्टियों कि ऐसी सभी पार्टियों को आज गरीबों ने चेतावनी दी है सुधर जाएए कि सुधर जाएए वरना जनता आपको चुन चुन करके साफ कर देगी आज ऐसी पार्टियों के लिए सबक है कि केंद्र सरकार की गरीब कल्यार की योजनाओं और उनके लिए भेजे जहरा है फंड के बीच में आने की कोशिश मत करो यह जनता का आदेश है वरना जो बीच में आएगा उसे जनता हटा देगी लोग तंत्र के हित में मेरी कॉंगेरेस और उसके साथियों को नमरता पुर्वक सला है कृपा करके ऐसी राजनिती न करें जो देश विरोधी ताकतों को बल दे जो देश को बाटना चाहते है ऐसे लोगों को मजबूती दे जो देश को कमजोर करने वाले विचारों को गती दे साथियों आज भारत की अर्थे ववस्ता का हर पहिया पूरी गती से घूम रहा है कुछ लोग कह रहे थे कि विश्व में मंदी का आशर भारत पर पड़ेगा लेकिन भारत ने हर आकलन से कहीं बहतर प्रदर्शन किया आज भारत दुनिया की सबसे तेजी से विक्षिद होती आर्थिक ताकत है आज भारत का आत्म विश्वास भारत के लोगों का आत्म विश्वास अभुत्पुर्वस्तर पर है आज भारत में यदिश में रिकॉर्ड DST कलेक्शन हो रहा है कृुषी उत्पावन के नई रिकॉर्ड बन रहे है भारत के शेर मार्केट पर बरोसा चरम पर है आज भारत के निर्यात के नई रिकॉर्ड बन रहे है यूपी आई ट्रांजेक्शन के नए रिकॉर्ड बन रहे हैं त्यहारों में खरीद के नए रिकॉर्ड बन रहे हैं गाडियों की सेल के नए रिकॉर्ड बन रहे हैं आज बारत में सिमेंट प्रोडक्शन बढ़ रहा है कोईला प्रोडक्शन बढ़ा है आज बारत में स्टील में भी बहुत अधी पुर्ती देखी जा रही है साथियों आज भारत का फिजिकल इंफासेक्टर पूरी तरह से ट्रांस्फरम हो रहा है आप देखिए चारों तरफ एक्सप्रेस वे का इंडिस्टियल कोरिडोर का जाल बिश रहा है भारत के रेल आज अपने ट्रांस्फरमे आज देश में नए रिल्वेस्टेमिन बन रहे हैं आधुनिक ट्रेने आ रही हैं गती नहीं है संकल्प नहीं है और मैं देश वांचों को कहना चाहता हूं हर देश वांचों को कहना चाहता हूं और मैं मेरे ट्रेक रेकोर्ड के आधार पर कहना चाहता हूं बड़ी मांदारी से कहना चाहता हूं आपके सपने आपके सपने मेरे देश वांचों आपके सपने वो मेरा संकल्प है आपके सपनों को पूरा करने के लिए जो मेरा संकल्प है वो मेरी साधना भी है मेरी तपस्या भी है साथ्यों भारत का डिजिटल इंफ्रसेक्टर दुनिया में स्रिष्थता की तरफ बढ़ रहा है भारत आज दुनिया में 5G नेटवर्क के मामले में अगरणी देश में पहुँच चुका है आज भारत में गाउं गाउं तक अप्टिकल फाइबर पहुँच रहा है आज देश के सोचल इंफ्रसेक्टर पर भी अबुत्पुर्व गती से काम हो रहा है हर गरीब को मुप्त राशन वाली योजना अगले 5 साल के लिए बढ़ा दी गई है भाजपास सरकार में चार करोड गरीब परिवारों के पक्के गर बन चुके है हम हर गरीब परिवार को पक्की छत देने के संकल पकी के और तेजी से बढ़ रहे है घर गर नल से जल यह भ्यान तेज गती से चल रहा है आज देश में रिकॉर्ड गती से नई अस्पताल बन रहे है मेडिकल कॉलेज बन रहे है कॉलेज और यूनिवर्सिटी के संख्या बढ़ रही है तात्यों आज भारत आगे बढ़ रहा है भारत का नागरिक आगे बढ़ रहा है भारत के लोग इस momentum को बनाय रखना चाहते हैं अब इससे पीछे नहीं हटना है और पीछे हटना ये मोदी के तो कभी स्विकार नहीं हो सकता है भारत के लोग stability चाहते हैं कि स्थाई तो चाहते हैं भारत के लोग विक्सित भारत की आत्रा को गती देना चाहते हैं कि मैं देश के प्रत्यक युवा को आवान करता हूं वो विक्सित भारत का अमबेसेडर बनें वो विक्सित भारत के संकल्पों का नित्रुत्व करे मैं भाजबाकायर करता हूं से भी कहूंगा प्रतेक भाजबाकायर करता हूं नमो एप पर जाएं और कम से कम दस लोगों को विक्सित भारत का एंबेसेडर बनाएं हमें आज एक ऐसी पीडी तेयार करनी है जिसका सपना हो विक्सित भारत जिसका संकल्प हो विक्सित भारत जिसकी साधना हो विक्सित भारत जिसका समर्पन हो विक्सित भारत साथियों विक्सित भारत के निर्माण के लिए ये बहुत जरूरी है कि कोई भी नागरिक कोई भी नागरिक पीछे नहीं छूटे इन चुनावों मेंने लगातार कहा है कि हर लाभारती तक पहुचकर भाजबा सरकार उसे सरकारी योजनाओं का लाभ देगी इसके लिए केंद्र सरकार ने चौदा नमंबर यानि जन जातिय गवरव दिवास यानि भगवान बिर्शा मुंडा की जैनती से विक्सित भारत संकल पर यात्रा शुरू की है योजनाओं से वंचित लोगों को जोड़ने के लिए सरकार खुद लोगों के दरवाजे पर दस्तक दे रही है जिन जेत्रों में यात्रा पहुत रही है वहां लोग खुश्या मना रहे हैं कि मोदी की गारेंटी वाली गाड़ी हमारे गाउं आ रही है मैं आज विजे के इस समारों से हर विजे भी कारकरताओं को सला दूँगा आगरे करूँगा अब आज से आपको मोदी की गारेंटी वाली इस गाड़ी के आगे आगे चलना है मोदी की गारेंटी वाली गाड़ी देश की सफल्ता की गारेंटी बनेगी और ये भी मोदी की गारेंटी है और आपको एक बात और याद रखनी है जहां जहां दूसरों से उम्मिद खत्म होती है वहां से मोदी की गारेंटी शुरू होती है मेरे परिवार जनों विधान सबा चुनाव के नतीजों ने पोजिटिव एनरजी का एक ऐसा प्रवाः शुरू किया है जिसे आज पुरा देश महसूस कर रहा है इस शक्ति ने विख्षीज भारत के लिए तयार हुई नीम को और मजबूत कर दिया है हमें ये उर्जा बनाए रखनी हमें ये शक्ति बढ़ाते रहना है हमें 140 करोर भारतियों के विश्वास को जगाए रखना है हमें जन जन को अपने साथ जोड़ना है हमें हर मन को समझना है हमें सब को साथ लेकर चलना है हमें हर एक को अमरत कान की विकास यात्रा का साथ ही बनाना है जो हमसे दूर है हमें उनके पास पहुंचना है जिने संदे हैं हमें उनमें भरोसा जगाना है भाजपा के कायर करताओं पर जिम्मेदारी और बढ़ गई है क्योंकि कि नकारात्मक्षक्तियां अब तेजी से एक जुड होने का प्रयास करेगी देश को बांटने वाली ताकतें अभेडी चोटी का जोर लगाएगी समान में खाई पैदा करने वाले अब नए मौके तलासेंगे हमें उन से मुकाबला भी करना है उनके फेक नेरेटिव को जवाब भी देना है लेकिन उससे बढ़कर हमें जनता के यकीन को बनाए रखना है साथियों उस्षा और उमन के इस्वातावर के बीच मेरी आदत छूटती नहीं है तो मैं फिर तो यह तो करता ही रहता हूँ क्यों मुलत हसंगटन से निकला हूँ तो स्वभाव मेरा जाता नहीं मैं आज पूरा दिन चल राद जाद समय नहीं देपाया देखनी पाया क्योंकि मैं हमारे जो भारत का पूर्वी समुद्री तठ है वहां साइक्लोन की संभावनाय नजर आ रही है जरतीजी की संभावनाय नजर आ रही है और इसलिए विजय के महत्सों में भी मैं तो यही कार्यकरताओं से कहूँगा हमें साइक्लों मिचों से भी सतर्ट रहना है बंगाल की खाड़ी से सटे तटी इलाकों में इसका प्रभाव पड़ सकता है केंद्र सरकार लगातार इस पर राज्य सरकारों से संपर्ग में है उनकी हर संबव मदद भी कर रही है मैं तमिलनाडू, पुड़ीचेरी, उड़ीचा और खास तोर से आंदर प्रदेश के भाजपा कारकरताओं से भी कहूंगा कि राज्य सरकार बले किसी भी दलकी हो आप पूरी शक्ती से राहत और बचाव काम में जुट जाना प्रशासन को पूरा साथ देना और यही एक समर्पीद भाजपा कारकरता के समस्कार होते हैं हमारे लिए दल से बड़ा देश है हमारे दिल से भी बड़ा हमारा देश वासी है साथियों सब के प्रयास से ही हमने अपने संकल्पों की सिद्धी कर सकते है मुझे देश की अमरुत पीड़ी पर बरोसा है हमारा लक्ष एक है साधना एक है सपना एक है भारत विक्सित होकर रहेगा इसी भी स्वास के साथ मैं फिर एक बार सभी मत दाताओं का बिनंदन करता हूँ जो भी विजई हुए है उनको शुब कामनाई देता हूँ और हम सब मिल करके देश के सामान ने मानुई यासा पैक्षाओं को पूरा कर पाएं मैं आप सब कायर करता हूँ को आपके माध्यम से माधान में जो लोग महनत कर रहे थे उन सब को रजई से बहुत बहुत बढ़ाई देता हूँ मेरे साथ मोलिए भारत माता की भारत माता की भारत माता की बहुत बहुत धन्यवाद नाट मुड़ू जाए्ट जाए्ट ठीम। प्राइब नाट जाएब एग जाएव जाएब छीम। नाट मुड़ यूजर